हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी ठीक होंगे, अच्छे होंगे। मेरा नाम है सुधीर और आज हम पढ़ेंगे IMO का पार्ट टू। ठीक है, तो पार्ट टू पढ़ना शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन से लेकर फिफ्टीन तक हमें पढ़ना है, ट्वेंटी फाइव तक पढ़ना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले लिखा है in a jungle there are five lion. तो लॉयन कितने हैं? फाइव। फोर एलिफेंट हैं और साथ ही साथ ट्वेंटी डियर हैं। तो इनको हम ऐड करेंगे तो दोस्तों कितना आएगा? तो फाइव फोर नाइन और ये टू, तो कितना आ जाएगा? ट्वेंटी नाइन। तो क्वेश्चन ये पूछा था कितने हैं टोटल एनिमल, तो ये है ट्वेंटी नाइन। अगला question, question number seventeen. Deepanshu has forty three chocolate, he buys nine more chocolate. तो फोर्टी थ्री चॉकलेट उसके पास पहले से ही थे और ना, नाइन चॉकलेट उसने फिर से खरीद लिए। तो क्वेश्चन पूछ रहा है कि अब टोटल कितने हैं, तो इसको ऐड कर देंगे नाइन और थ्री ट्वेल्व का टू वन कैरी, तो फोर और वन कितना हो जाएगा? फाइव। तो इसका आंसर हो जाएगा fifty two, answer number C. ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर एटीन। एटीन क्या कह रहा है? There are thirteen boys and forty two girls in a class, how many the total number of student there in a class. यानी कि आपके स्कूल में तेरह बच्चे हैं और फोर्टी टू गर्ल्स हैं, तो टोटल कितने हो जाएंगे? थ्री टू फाइव और फोर वन फाइव। ठीक है ना, तो कितने हो जाएंगे? फिफ्टी फाइव बच्चे इनके क्लास में हैं। फिर है question number eighteen, there are thirteen boys and forty two, sorry eighteen तो हो ही गया, ठीक है ना, फिफ्टी फाइव। देखिए इसका आंसर फिफ्टी टू था, इसका फिफ्टी फाइव था। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन क्या लिखा है, there are only dash and dash in a farm, how many total birds. तो गिन लेंगे, ऐसे ही आप गिन लीजिए, one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve, तो कितना हो गया? ट्वेल्व, बस खत्म हो गया ये। Shreya bought twelve cup cakes on Monday, तो मंडे को कितना केक खरीदती है? ट्वेल्व। फिर लिखा है ten cup cakes on Tuesday, तो टेन आपका ट्यूसडे को खरीदती है और थर्टी फोर वेडनेसडे को खरीदती है। तो इसको ऐड करने पे टोटल पूछ रहा है कितना हो गया, तो फोर टू सिक्स और थ्री टू फोर कितना हो जाएगा? फोर्टी सिक्स। तो इसका आंसर दोस्तों कितना आएगा? थ्री टू फाइव होगा, ठीक है ना, थ्री टू फाइव, तो इसका आंसर होगा fifty six, answer number C. ठीक है, चलिए <clears throat> अगला क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन ये कह रहा है Aarav and his three friends. तो एक आरव है और साथ ही साथ इसके तीन फ्रेंड हैं, फर्स्ट सेकंड और थर्ड, तीन फ्रेंड हैं। अब सबके पास दस दस स्टैम्प हैं सबके पास, तो कितना हो गया? देखिए आरव के पास दस होगा, तो देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या था, आरव और उसके तीन फ्रेंड थे, ठीक है ना, तो वन टू थ्री लिख लेंगे और सबके पास दस दस स्टैम्प थे, तो इनके पास दस होगा, तो इनके पास भी दस होगा, इनके पहले फ्रेंड के पास, दूसरे फ्रेंड के पास भी दस होगा और तीसरे फ्रेंड के पास भी इनके दस स्टैम्प होगा। तो सबको ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा? टोटल फोर्टी स्टैम्प। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी फोर्टी। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे आ गया है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू। अब यहाँ पे हमें ये बताना है कि पी और क्यू की जगह पे क्या होगा। तो देखिए थ्री में क्या ऐड करेंगे कि फोर आ जाए, तो यहाँ पे लिखेंगे वन, तो थ्री और वन फोर, और यहाँ पे टू और वन को ऐड करेंगे तो क्या आएगा थ्री, तो पी की जगह पे वन और क्यू की जगह पे थ्री, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है, ट्वेंटी थ्री क्या है, seven more than ten represent in the number line. तो देखिए टेन है, ठीक है ना, तो टेन है यहाँ से लेके टेन, और उसके बाद देखिए सेवन हमें जाना है, तो one two three four five six seven, तो कौन सा सही होगा, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है ना। देखिए टेन, टेन से सात ज़्यादा तो टेन होगा, और सेवन यहाँ से ज़्यादा है तो टेन और सेवन कितना होगा सेवनटीन, तो यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए वैसे भी आप कर सकते हैं, टेन और सेवन सेवनटीन होता है, तो सेवनटीन तक लास्ट पोजीशन कहाँ पे गया हुआ है, यहाँ पे, बाकी किसी में इसमें टेन है, इसमें ट्वेल्व है, इसमें फोर्टीन है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। Question number twenty four, twenty four में लिखा है कौन सा सही है, एट टेंस, तो एट टेंस का मतलब हो गया एट्टी और टू वंस का मतलब हो गया टू, तो यहाँ पे आना चाहिए एट्टी टू, यहाँ पे लिखा है ट्वेंटी एट, तो ये गलत हो गया, करेक्ट बताना है। थ्री टेंस का मतलब हो गया थर्टी और फोर वंस का मतलब हो गया फोर, तो थ्री थर्टी और प्लस फोर कितना होगा थर्टी फोर, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यही यहाँ पे सही है। चलिए क्वेश्चन नंबर आते हैं ट्वेंटी फाइव पे, आज का लास्ट क्वेश्चन। तो क्वेश्चन क्या कह रहा है, Riya has the different types of fruits, she has three more apple than oranges and she has six more oranges than guava if she has four. चलिए यहाँ से शुरू करते हैं। गुआवा जो है वो कितना है उसके पास, फोर, उसके बाद जो ऑरेंज है, ऑरेंज गुआवा से छः ज़्यादा है, तो फोर प्लस सिक्स लिख लेंगे, ये हो जाएगा आपका टेन, यानी कि उसके पास कितने ऑरेंज हैं, टेन ऑरेंज है, ठीक। उसके बाद इफ़ शी हैज़, फिर लिखा है she has three more apples than oranges, तो अब उसके पास देखिए एप्पल कितने हैं, एप्पल जो है वो ऑरेंज से तीन ज़्यादा है, ठीक है, तो ये ऑरेंज आपके पास कितना है टेन, और टेन में आप थ्री ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा थर्टीन, ठीक है। अब सबको आप ऐड कर लीजिए, थर्टीन प्लस टेन प्लस फोर, तो थर्टीन और टेन के ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री में फोर ऐड करेंगे तो आएगा ट्वेंटी सेवन, ठीक है ना, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी ट्वेंटी सेवन, ठीक है। चलिए तो ये है दोस्तों हमारा गूगल पे नंबर। अगर आप मुझे कुछ पैसे पे करना चाहते हैं तो इस नंबर पे कर सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि आप हंड्रेड रुपीज़ पे करें, आप दस रुपये भी पे कर सकते हैं मुझे अगर आपको लगता है तो, ठीक है, और नहीं करना चाहते तो कोई बात नहीं है। फाइनली यहाँ पे वीडियो खत्म होता है, मिलते हैं अपने अगले चैप्टर में, तब तक के लिए नमस्कार।